हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज हम बनाएंगे काले चने की सबची तो उसके लिए चुपी इंग्रेडियन्स चाहिए वो मैं शेयर कर रहे हूं यहां पे सूखी लाल मिर्च लिए है तज पत्ता लिया है गरब मसाला आधा चमश लिया है चुटकी बर मैंने आमच चने को हमने बॉयल करके रखा हुआ है सोड़ा जुटकी पर और आधा चमश नमाख एड़ करके हमने उसको बॉयल कर दिया है इसको हमने पहले पूरी रात पर भीगोगी रख दिया था और बाद में उसको बॉयल कर लेना है साथ आठ गंटे तक हमें चने को भीगोगी बिल्कुल वैसा ही बनता है तो मिदू चमत इतना ओयल कर दिया है कि ओलको हम थोड़ा सा हीट होने देंगे को तो यहां पे आप देख सकते हो Vallahi हमारा हीड होचूका है तो थोड़ी से ट्रय करें गेंगी साइड किर लोग शाँ रिप करनी है हो तो यहां पर ऑधहें करती है और अभी हम तरश पत्ता के पता जो रीड चिलिती सुखी वो हम आड़ कर देंगे दोनों को मिने कड करके ऐसे एड़ कर दिया है और हलका सा इसटर करके बेशन लिया है फो बेशन इड़ कर देंगे और उसको रखते जाएंगे कैस प्लेम हमें यहां पे स्लो रखनी है ताकि जो बेसन है वो जल न जाए तो इसी प्रकार से कांटिन्यू स्टर करते रहना है जब तक यह बेसन है गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाता है तब ही तक हम इसको स्टर करेंगे इसका कच्छापन अच्छी तरह से मीट जाना और फ्रेंड्स कई लोग जो बेसन है उसको पानी में उसमें पानी एड़ करके उसका गोल्ड एड़ी कर देते है लेकिन आप यदि यह ट्रीक यूज करोंगे तो जो चने है बहुत ही तेस्टी बनते है बिलकुल जैसे हम मेरेज वगेरे में खाते है वैसे ही बनते है तो यहां पर मैंने आम चूर पावडर का यूज किया है लेकिन आप आम चूर पावडर के बदले लैमन जूस या फिर इंबली का पलप भी यूज कर सकते हो तो यहां पर सारे मसाले हम एड़ कर देंगे और फिर अच्छी तरह से उसको मीक्स कर लेंगे गैस फ्लेम हम यहां पे slow ही रखना है गैस फ्लेम बहुत ही ध्यान रख के आपको adjust करना है थोड़ा सा हम पानी एड़ कर देंगे दो बड़े चमत जित नाम ने यहां पे पानी एड़ कर दिया है और फिर से उसको stir करेंगे आप देख सकते हो इसकी thickness तो इसी तरह से यह अच्छी तरह से थीक हो जाता है तो भाँछ फिर से हम तुड़ा सा पानी एड़ करेंगे और अच्छी तरह से मीक्स करेंगे कप और 2 मीर्टप्टास थी हम पकाएंगे ताकी फिर गाफ॥ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और यहां पर इनैंक एक चमतच इतनी चीनी अैड न ऐस पातुर है चीनी अच्छे हाझी अच्छे माश्यार Olympics अच्छे से कदे हो साथे मुर्मध भी एड कर शक्ते हैं कि टीन अच्छे तरह से मिक्स हो सकते हो तो फ्रेंट्स अभी जो चना है वो हम एड़ करेंगे यहाँ पर मैंने एक कप जितना चना लिया था एक कप जितना चना मैंने यहाँ पर भीगो के रखा हुआ था तो friends यहाँ पर हमने चना एड़ कर दिया है अभी हम फिर से आधा कप जितना पानी एड़ कर देंगे आपको जैसा ही तीकनेस चाहिए उसी हिसाब से आपको पानी एड़ करना है पतला जाए तो थोड़ा ज्यादा पानी एड़ करेंगे आप और friends यहाँ पर पानी एड़ करने के बाद भी हम उसको थोड़ी देर के लिए पूप करेंगे ताकि वो अच्छे से थोड़ा सा थीक हो जाए तो यहाँ पर मुझे थोड़ी सी थीक consistency चाहिए तो मैं थोड़ी और देर के लिए उसको उबालूंगी पांच मीट तक हमें उसको ऐसे ही उबलने देना है और थोड़ी थोड़ी देर बाद हम उसको श्टर करते जाएंगे तो friends जैसे कि आप देख सकते हो इसमें बबल साने लगे है और इसकी जो consistency है थोड़ी सी थीक होने लगी है अब यहाँ पर मुझे और भी थोड़ा पतला लग रहा है तो थोड़ी और देर के लिए मैं इसको उबालूंगी तो friends यह अच्छी तरह से ठीक हो जाए बात पर हम क्यास को बंद कर देंगे तो आपको यह recipe कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर से बताएगा अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीज तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताक याने वाले सब भी न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहे और हमारा जो भी लेटेस्ट वीडियो है आप सबसे पहले वाश कर सके तो यहां पे आप देख सकते हो अभी यह तो इस स्टेज भी हम गयस को बंद कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने के बाद में उसको सव करूंगी आप फ्रेंड्स आप यह जो चना है इसको पूरी के साथ या फिर चपादी के साथ कोई भी चीज के साथ आप इसको एंजोई कर सकते हो राइस के साथ भी यह बहुत ह अच्छा लगता है तो फ्रेंड्स ऐसी और भी कई सारी रेसिपी इस हमारी शेनल पर है तो आप जरूर से चेक आउट किजीगा आपको जरूर से पसंद आएगी थेंक यू थेंक यू पर वाचिंग